या उसके देखलेते हैं उसके लिए कंथर दे यह आपके साथ बिहार के स्वास्त व्यवस्ता की हालत की कहानी उसे तो आप बिहार में जो बेड़्हास्पिटल्स में बेड़् की कमी सब जानते ही कि बेड़ की इतनी कमी है कि मरीजों को जमीन पर लिटाकर उनका इलाज जाता है। अगर ऐसा वीडियो आपके सामने आए जिसमें बेट पर मरीज लेटे लिटाए जाते हैं उस बेट पर कच्रा धुआ जा रहा है और उस बेट पर कच्रा रख करके फेका जा रहा है तो आप इसे और क्या कहिएगा बिहार का जो स्वाइस्त विवस्था है उसका जो लचर पर मोशल मिडिया पर काफी वाइरल हो रहा है जिसमें बिहार के स्वास्त की जो कुउववस्था है वो देखने को मिलरा में दरेसल असकाल में बेट की कमई के कारण जमीन पर लिटा कर मरीजों का इलाज करना बिहार के लिए बड़ा ही आम बात है और और ऐसे में अगर किसी अस्पताल में बेड को ही कचरा ढोने का साधन बना दिया जाए तो इसे आप अगर कूब विवस्था नहीं कहेंगे तो और क्या कहेंगे बिहार में ऐसा ही एक मौामला मुजफर पूरजीले से देखने को मिला है जहां सदर अस्पताल के बेड पे कचरा ढोने का एक विडियो वाइरल हो रहा है इस वीडियो में सादर अस्पताल में जेनरल बॉर्ड के सामने मरीज के इलाज करने वाला चक्के वाला बेट को थेला बना कर मेडिकल वेस्टेज धोया जा रहा है वीडियो वाइरल होने के बाद स्वास्त विभाग भी हरकत में आया और पूरे मामले के आदेश दिये गए मुझफरपूर के सिविल सर्जेंट डॉक्टर उमिश्चंदर सर्मा ने इस मामले के प्रकाश में आने के बाद इसे गलत माना है उन्होंने कहा कि ये गलत है जिसने भी ऐसा किया है उस पर तुरंत कारेवाई करेंगे उन्होंने कहा कि मामले में पूरी जाँच की जाएगी आपको बता दें कि बिहार के मेडिकल कॉल abonn time को लेकर असपटाल अधिक्ष़क को निलंबित कर दिये और साथ ही अब देखने वाली बात ये है कि ये जो मामला है इस पर अब ये तेजस्वी यादों क्या कारेवाई करेंगे जो कि बिहार के उपमुख्य मंत्री और साथी स्वास्त मंत्री भी है तो देखिए पहले सुनिए जो मुझफरपूर सदर अस्पताल के सर्जन है वो क्या कुछ कह रहे है ये मामला जब उनके प्रकाश में आया है उसके बाद सर बेड से कच्राट भने का विडियो सामी आया है सबस्क्राइब किया है उसको देख लेते हैं उसके लिए कौन उतरदाई है उसको दंडित करेंगा कि बोईला परवाई लगती है सर्च जहांए पakर बेड के अबाब में मरीतो कहला था है जमीन में हो रहाँ यो ढ़त बात है जो चीज है उसके लिए उत्ययों गुषी का होने कहिए मैं करेंगा तो वीडियो में देखा आपने कि किस प्रकार एक अबेज है जिस पे मरीजों को लिटा कर उनका इलाज किया जाता है उस अबेज को कचरा धोने का थेला बना दिया गया है बिहार के जो स्वास्ववस्था है ये कितनी लचर है इसकी जो ख़बर है वो आए दिन अकबारों में आती रहती है आए दिन हम आपके सामने लाया करते हैं बिहार के hospitals में बेट की कमी इतनी होती है कि मरीजों को जमीन पर इचाकर उनका इलाज करवाय जाता है और कई मरीजों को तो बेट भी नहीं मिलता है ऐसे में ऐसा वीडियो अगर सामने आए तो इसे हम जो स्वास्त विवस्ता है उस पे सवाल उठना तो लाजमी तो इस खबर में बस इतना ही और पर वीडियोज और अब्डेट्स के लिए आप देखते रहें न्यूस फॉर्णिशन